हालो फ्रेंड्स वेलकम टो सोलफुल किचेन ये पराठा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और सारे घर के सारे लोगों को बहुत पसंद आता है ये है चीज कॉन पराठा अभी आजकल का सीजन भी चल रहा है हमें कॉन बहुत आसानी से बाहर मिल जाते हैं जनरली इसमें स्व टेस्ट काफी अच्छा होता है मौश्यर ज्यादा होता है उसमें तो बहुत अच्छा लगता है और ये चीज देख रहा इता टेस्टी लग रहा है ये पराठा और सबको पसंद आता है तो आप बनाया नहीं होगा अभी तक तो बना कर एक वार जरूर देखिए और कमेंट करके मुझे बताइए आपको कैसा लगा और हाँ रेसिपी अगर आपको पसंद आती हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट्स भी किया कीजिए तो ये मैं आपको बताती हूं मैंने कैसे बनाया है ये सबसे पहले स्वीट कॉन स्राइज हो ये इसके ऊपर के जो दाने हैं उसको चापू से डाक्वस निकालें कि हम इसे बड़े दाने यूज करेंगे इससे मिक्सर से वगडर्ए नहीं निकाला है ये ऐसे बहुत अच्छे लगते हैं खाने मेंheaded तो इसे आप उपर से ऐसे सारे दाने निकाल लीजिए म मैं आपको करीब आठ से दस पराठे के हिसाब से बता रही हूं दो स्वीट कॉन के दाने निकाल करके हमको इस तरह के से तैयार करना है आपके पास में अगर यह अवेलेबल नहीं हो तो आप फ्रोजन भी ले सकते हैं उसे भी आपको थोड़ा सा बॉइल करके सॉफ्ट करके यूज़ कर सकते हैं अभी तो इजिली अवेलेबल है यह फ्रेश वाले का वैसे काफी अच्छा टेस्ट आता है इसे बॉइल कर लेना है आपको 5 मिनिट से 10 मिनिट का टाइम लगेगा इसको बहुत ज़ादा नहीं पकाना है पांच मिनिट तक बॉइल करने के बाद में और इसका पानी फेकना नहीं है इसे हम छनी से चान करके रख लेंगे और इसी पानी से हमको आटा भिगाना है और ये कौन के दाने जो छाने हैं इसे ठंडा होने दीजिए क्योंकि हमें चीज मिलाना है इसमें तो ये चीज हम इधर तयार करके रख लेते हैं मैंने यहां पर एक कटोरी मौजरेला चीज लिया है और उसमें करीब आधा कटोरी हमारा प्रोसेस चीज ले रहे हैं ये अंदर हम जो उसका चीज का फिलिंग जो भरेंगे उसमें उसके लिए आपके पास में दोनों चीज अवेलेबल है तो अच्छा है नहीं तो चलेगा एक भी रहा तो तब तक हम आटा भी बिगा कर रख देते हैं क्योंकि उ दो गलास आटा भरके लेना है अब चाहे तो इसमें एक गलास आटा गहूंका आटा और एक गलास मैदा- All-Purpose फ्लाउर भी यूज़ कर सकते हैं अभी कररिब दो ती श्पून तेल डाला है और एक टी स्पून नमक डाल करके इस आटे को हमको भीगा लेना है मैंने पहले ही पता आ है जैसे कि कॉन का जो पानी बॉइल करके रखा है उसे थोड़ा सा मीडियम ठंडा हो जाने के बाद में उसी पानी से हम आटे को भीगा लेंगे इससे कॉन का टेस्स उसके बाहर की कवरिंग पे भी आ जाएगा और वो अच्छा हेल्दी पानी है हमने उसमें बॉइल किया है कौन को तो उसे वैसे भी नहीं फेकना है देखियों थोड़ा-थोड़ा करके करिब जैसे दो ग्लास आटा लिया है तो उसमें साधारण एक ग्लास के आसपास थोड़ा उससे कम ही पानी यूज होता है ये गरम है इसलिए इसको दीरे-दीरे डाल करके हम मिक्स करके आटा गून के रब देंगे इसे करीब 5-10 मिनिट तक रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है ये देखे अभी थोड़ा सा गून करके मैं इसे रख दूँगी बाद में हमें इसे वापस थोड़ा सा स्मूथ कर लेना है ढ़क करके इसे साइट में रख दीजी अभी हमने चीज जो निकाल लिया था फ्रिजर में से अभी इसमें हम ठंडा किया हुआ स्विट कॉन डाल रहे हैं ये करीब करीब 2-30 कप स्विट कॉन हो गया है हमने 2 कॉन लिया है मीडियम साइज का और इसे थोड़ा सा बॉइल करके त्यार कर लिया है अब इसे इसमें हम मसाले देंगे जो सब सबसे पहले इसमें कटा हुआ हरा धनिया आप चाहें तो इसमें बारिक कटी हुई गाजर वगेरा भी यूज कर सकते हैं बींस गाजर वो भी अच्छा लगता है यह रेड चिली फ्लेक्स है आधा से पॉन चम्मच कुछ आपको जितना तीखापन चाहिए हो यह एक फ्लेवर देता है इसमें इसमें सीजनिंग है आधा चम्मच करीब इटालियन सीजनिंग है यह जो हम पीजा पर यूज करते हैं और आपको दिख़ण जैसा चाहिए उस वसी सांप से एक चम्मच लाल मिर्ज पाउडर डालना है आदा चम्मच, काला मिर्च पाउडर डालेंगे, ब्लैक पेपर पाउडर ये थोड़ा सा आफ चम्मच, चाट मसाला डाला है और एक टी स्पून के करीब नमक, नमक थोड़ा कमी रखेंगे क्योंकि चीज में थोड़ा सा सॉल्टेनेस अल्रेडी होता है और इसमें आदा चम्मच, जीरा पाउडर भी डालना है मैंने डाल दिया है इसमें आप नमक स्वाद के अनुसार चेक करके डालें डालने के बाद चेक कर लें और तिखट भी आपके हिसाब से डाल कर देख लीजे अब ये करीप 15 मेट हो गया है आटे को अब इससे वापस से एक वार गूंद लेना है अच्छे से इस तरह के से वापस गूंदने से आठा काफी स्मूथ हो जाता है इससे उसका ग्लोटेन जो रिलीज होता है तो पराठा रोटी जो भी हम बनाते हैं काफी अच्छा बनता है अब ये एक पराठा बनाने के लिए थोड़ा सा आठे का गुला बना लेंगे और इसे हमें थोड़ा अब दूना फिलिंग बनाने जो वने चीज कौन का मसाला तयार किया है वो इसमें बनाना है आप देखे इसे कैसे बढ़ते हैं थोड़ा सा फेलिंग जादा ही भी अब भरे हैं इसमें क्योंकि ये स्टाफिंग जितना जादा इसमें होगी वो टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा आपको पराटे का और इसको ऐसे धीरे धीरे फोल्ड करते हुए आपको पूरा शेप में ले आना है और इस तरीके से फोल्ड करके जो एक्स्ट्रा आटा उपर बच जाता है वो हटा देंगे अब इससे हलके हाथ से प्रेस करिए इससे कौन अच्छे से स्प्रेड हो जाएगा जो अंदर हमने भरा है मसाला और इसी तरीके से उसको बेरे के पहले भी हलका सा उसे हाथों से टैप करके और मसाले को अच्छे सा स्प्रेड कर लीजे इस तरीके से मसाला एक जगे जमा नहीं होता और सब जगे अच्छे से फैलता है अब हलके हाथों से इसे धीरे-धीरे करके हमें बेलना है नहीं तो मसाला बाहर आ सकता है क्योंकि मसाला पूरा अच्छी तरीके से फैला है पूरा अंदर पराठे में आपके अगर अच्छी हैबिट हो जाती बनाने की तो आप इससे भी बड़ा और इससे भी मोटा ज्यादा फिलिंग वाला पराठा भी बना सकते हैं धीरे-धीरे अब इसे तवे गरम तवे पर सेखना है हमें पहली साइट को 2-3 मिनिट तक सेख करके उसको पलट लें अब दूसरी साइट को करीब 4 मिनिट तक थोड़ा सा ज्यादा पकाने पकने देना है और तेल लगा करके इस सत्या पर अब हमें दोनों तरफ से अच्छे से इसे शिकन देना है थोड़ा सा आच यहां पर कम रखेंगे गैस का क्योंकि अगर यह कम गैस पर हम थोड़ा ज्यादा दिर सेखेंगे तो पराठे में अच्छा क्रिस्पिनेस आता है एकदम हाई फ्लेम पे नहीं सेखना है फुड़ा मेडियम फ्लेम पे ही से शेखने देना है पराठे का एक में यही होता है कि जितना हम उसे थोड़ा सा स्लो अगर मेडियम टेंपरेचर पे धीरे धीरे सेखते हैं अच्छा ऐसा तेल स्प्रेड करके उस पर पराठा और अच्छा बनता है यह देखे रेडी हो गया है अब मैं आपको इसे काट कर बताती हूं अंदर से यह कैसा बना है पराठे में पूरा इवनली सब मसाला फैला हुआ है और यह चीज देखे आप टेक्शर चीज का इसे देख करके ही मुँ में पानी आ जाएगा आप चाहें तो इसमें चीज की कॉंटिटी और ज्यादा बढ़ा करके इसे बना सकते हैं तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए अगर पसंद आया हो तो सब्सक्राइब कर लीजेगा तो वाच मोर रेसिपेस प्लीज वीजित आप चानल थैंक यू